नमस्कार, मैं सतीश जायसवाल आपका स्वागत करता हूं। Session 1 में हम कक्षा 6 विषय हिंदी इकाई 5 धरती को महकाए काव्य का पठन एवं वर्णन देखेंगे। इस काव्य में कवि ने प्रकृति के अलग-अलग तत्वों के माध्यम से मनुष्य को यह सीख दी है कि हमें अपनी धरती को सुंदर एवं सुगंधित बनानी चाहिए। अब हम काव्य पंक्तियों का पठन एवं वर्णन देखेंगे। कक्षा 6 विषय हिंदी इकाई 5 धरती को महकाए। अब हम काव्य पंक्तियों का पठन करेंगे। बगिया के फूलों को देखो कैसे खुश खुश रहते हैं। आंधी हो पानी हो चाहे सबको हंस हंस सहते हैं। सूरज की किरणों को देखो रोज धरा पर आती हैं। अंधकार को दूर भगाकर सारा जग चमकाती हैं। दीपक को देखो कैसे यह हरदम जलता रहता है। अपना अंतर जला जलाकर रोशन जग को करता है। आओ हम भी इंसान बनकर जग में अपना नाम कमाए, अच्छे सच्चे काम करें और सारी धरती को महकाए। शब्दार्थ। बगिया छोटा बगीचा, फूल पुष्प, आंधी धूल भरी जोर की हवा, पानी जल, रोज प्रतिदिन, धरा धरती भूमि, अंधकार अंधेरा, जग दुनिया संसार, चमकना प्रकाशित करना, दीपक दिया दीप, हरदम हमेशा, अंतर हृदय दिल, रोशन उजाला प्रकाशित, इंसान मनुष्य, महकना सुगंधित करना।
अब हम काव्य पंक्तियों का पठन एवं भावार्थ देखेंगे। बगिया के फूलों को देखो कैसे खुश खुश रहते हैं। आंधी हो, पानी हो, चाहे सबको हंस हंस सहते हैं। सूरज की किरणों को देखो रोज धरा पर आती है। अंधकार को दूर भगाकर सारा जग चमकाती हैं। अब हम भावार्थ को समझेंगे। प्रस्तुत काव्य पंक्तियों में कवि प्रकृति के तत्व जैसे कि फूल, सूरज, दीपक आदि के माध्यम से मनुष्य को यह संदेश देता है कि हमें हमेशा हंसते रहना चाहिए। बाग के जो फूल हैं वे हमेशा कैसे खुश रहते हैं, चाहे तूफान आए या बारिश हो, वे सबको हंसते हुए सहन करते हैं। आगे की काव्य पंक्तियाँ। सूरज की किरणों को देखो रोज धरा पर आती हैं, अंधकार को दूर भगाकर सारा जग चमकाती हैं। भावार्थ, सूरज की किरणें हमेशा धरती पर अपना प्रकाश फैलाती हैं। वे रात के अंधेरे को दूर करता है और सारे संसार को प्रकाशित करता है। इन पंक्तियों में कवि हमें यह संदेश देते हैं कि हमें सदैव प्रसन्नता से अपना काम करना चाहिए और धरती को ज़्यादा से ज़्यादा सुंदर बनाने की कोशिश करनी चाहिए। मुहावरे। रोशन करना अर्थ प्रकाशित करना। इंसान बनना अर्थ अच्छा आदमी बनना। नाम कमाना अर्थ यश पाना। समान प्रास वाले शब्द। मानवता, महानता, सज्जनता, समानता। लंबाई, चौड़ाई, पढ़ाई, लिखाई। चाचा, दादा, नाना, मामा, बेटा।
प्रिय छात्रों, आज हमने Session 1 में कविता का वर्णन एवं पठन किया। आशा रखता हूँ कि आप सब शब्दार्थ का अध्ययन करेंगे, मुहावरे का अध्ययन करेंगे एवं कविता को कंठस्थ करके लिखेंगे। धन्यवाद।